Students, welcome back to PSC NIOS. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं टेंथ NIOS English जिसका कोड है 202, उसके Solved TMA को। TMA जिसको हम असाइनमेंट भी कहते हैं, तो पूरा सोल्यूशन आपको यहाँ पर मिलने वाला है और ये सोल्यूशन होगा सेशन 24 वाले स्टूडेंट्स के लिए। मतलब अगर आपको April 24 में एग्ज़ाम देने हैं तो भी आप इसी असाइनमेंट के सोल्यूशन को तैयार करेंगे और अगर आपको October 24 में एग्ज़ाम देने हैं तो भी आपका यही सोल्यूशन रहने वाला है। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। अगर चैनल पर नए हैं तो Subscribe कर लें, बेल आइकॉन को प्रेस कर लें ताकि आपके पास इसी तरीके की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पहुंचती रहें। एंड हाँ, वीडियो को लाइक और शेयर करना भी बिल्कुल ना भूलें। अगर मैं बात करूं टेंथ के हिंदी की या फिर अदर सब्जेक्ट्स अगर आपके पास हैं उनके TMA आप सॉल्व चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में काफ़ी सारी वीडियोस का लिंक आपको मिल जाएगा, वहां से आप फ्री ऑफ कॉस्ट अपने असाइनमेंट बना सकते हैं वीडियोस को देख के। और इसके अलावा अगर आपको पीडीएफ चाहिए सॉल्यूशन की तो आप हमसे Contact कर सकते हैं 730383850, ये हमारा ऑफिशियल नंबर है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ये नंबर मिल जाएगा और इस नंबर पर Contact करके आप अपने असाइनमेंट बनवा करके हमसे Upload भी करवा सकते हो। सो, बच्चों, PSC NIOS एक ऐसा एजुकेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो NIOS board के बच्चों को टीच करता है एंड सपोर्ट करता है। We have been helping and guiding the students more than 14 years. जब आप हमारे चैनल से कनेक्ट होते हैं, हमारे ऐप को डाउनलोड करते हैं, तो आपका जो ये स्मार्ट स्टेप है वो आपको 95 प्लस का एग्जामिनेशन में स्कोर कराने में आपकी हेल्प करता है। Your trust, hard work and our guidance give you excellent marks. We provide you some extra benefits, जैसे कि अगर आपको NIOS से रिलेटेड प्रॉपर इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप हमारी कंसल्टेंसी सर्विस ले सकते हैं। कंसल्टेंसी सर्विस में हम आपको Solved TMA, अ, भी देंगे, आपके TMA Upload भी करेंगे और प्रैक्टिकल के सोल्यूशन भी आपको देंगे। अगर आपको NIOS की गाइड या बुक्स चाहिए तो आप हमसे Purchase कर सकते हो और आपको इन बुक्स पर 20% का डिस्काउंट भी मिलेगा। अगर आपको Handwritten TMA चाहिए तो आप हमसे Purchase कर सकते हैं या फिर अगर आप चाहें तो हमसे अपने TMA बनवा करके भी Upload करवा सकते हैं। और एक्स्ट्रा जानकारी के लिए आप हमसे इस नंबर पर Contact कर सकते हैं। ये PSC NIOS का ऑफिशियल नंबर है। इस नंबर को आप अपने फ़ोन में सेव करके रखें PSC NIOS के नाम से। We provide all NIOS latest updates like NIOS की online classes, NIOS study material, NIOS important question answers, NIOS TMA practical exam updates, ये सारी चीज़ें आपको हमारे यहाँ से मिलती हैं। इसके अलावा PSC का अपना ऐप भी है जिसका नाम है PSC Pi Study Circle, जिस पर आपको मिलता है ढेर सारा study material, recorded and live classes, solve previous year question paper, solve TMA, solve practical. So आप इसको भी अपने फ़ोन में ज़रूर से डाउनलोड करके रखें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक मैं दे दूँगी। इसके अलावा अगर आपके मन में कोई भी क्वेरी है NIOS board regarding कोई इन्फॉर्मेशन आप लेना चाहते हो तो इस नंबर पे आप Contact कर सकते हैं ताकि आपके सभी जो है डाउट्स वो दूर हो जाएं। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं English का सॉल्व असाइनमेंट। बाकी अगर ये पूरे सॉल्यूशन की पीडीएफ आपको चाहिए या फिर अगर आपको बनवा करके Upload करवाने हैं अपने असाइनमेंट तो आप इस नंबर पर Contact कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी ये नंबर दिया हुआ है।
अगर आपको इंग्लिश की तैयारी करनी है अपने पब्लिक एग्जामिनेशन की, तो उसके लिए आप मेरे दूसरे चैनल को विजिट कर सकते हैं जिसका नाम है LET, that means LEARN ENGLISH BY TABASSUM। वहाँ पर आप NIOS की इंग्लिश आसानी से घर बैठे पढ़ सकते हैं, आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स वगैरह कराए जाते हैं। तो उस चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लेना, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। देखिए ये जो असाइनमेंट है आप देख सकते हैं English 202 वाला है। पहला जो क्वेश्चन है इसमें आपसे कहा गया है कि आपको आंसर जो देना है 40 टू 60 वर्ड्स में देना है, ठीक है। सो यहाँ पर ए ऑप्शन को सिलेक्ट किया गया है, लिखकर हमने क्वेश्चन, उसके बाद इसके आंसर को लिखा है। सो जितने भी हमारे असाइनमेंट के सोल्यूशन होते हैं वो एक्सपर्ट टीचर्स के थ्रू हम तैयार करवाते हैं और पिछले कई सालों से बच्चों को असाइनमेंट के सोल्यूशन देते आ रहे हैं, जिन पर बच्चों को अच्छे Marks मिलते हैं, बढ़िया Marks मिलते हैं। और हमारे जितने भी असाइनमेंट्स होते हैं उनमें एग्जैक्ट आंसर का प्लस वर्ड लिमिट का ध्यान रखा जाता है, तो आपके जो है बढ़िया ही Marks आपको दिए जाते हैं। सो इस तरीके से आप देख सकते हैं ये रहा पहले क्वेश्चन का आंसर। अभी हम जो देखेंगे दूसरा क्वेश्चन, उसका आंसर भी आपको 40 टू 60 वर्ड्स में ही लिखने को कहा गया है। TMA क्या है, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, सबमिट करने क्यों ज़रूरी है, इस टॉपिक से लेकर रिलेटेड वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से आप इसकी इंपॉर्टेंस भी समझ सकते हैं। तो ये जो सेकंड क्वेश्चन है यहाँ पर भी आपको 40 टू 60 वर्ड्स में ही आंसर लिखना है और यहाँ पर ए ऑप्शन को सिलेक्ट किया गया है जिसका आंसर आपके सामने है। चलिए अभी हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर 3 और यहाँ पर भी आपसे कहा गया है कि आपको 40 टू 60 वर्ड्स में ही आंसर देना है। यहाँ पर भी ए ऑप्शन को सिलेक्ट किया गया है, पहले क्वेश्चन लिखना है then उसका आंसर। ये पूरी पीडीएफ आपको जो है हमसे कांटेक्ट करने पर मिल जाएगी, या फिर आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से आप डायरेक्टली भी असाइनमेंट के सोल्यूशन की पीडीएफ Purchase कर सकते हैं, या फिर अगर आपको चाहिए तो आप प्रैक्टिकल के सोल्यूशन भी वहाँ से ले सकते हैं, या फिर आप हमसे व्हाट्सएप पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अभी बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की, जिसका आंसर आपसे कहा गया है 100 से 150 वर्ड्स में लिखने के लिए। सो यहाँ पर बी ऑप्शन को सिलेक्ट किया गया है और बी क्वेश्चन के अंदर आपको 3 पॉइंट्स दिए गए हैं जिनको आपको डिस्क्राइब करना है, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं, इसका आंसर भी अच्छे तरीके से यहाँ पर लिखा हुआ है। सो आप देख सकते हैं आपको इसी तरीके से नीट एंड क्लीन राइटिंग में अपने असाइनमेंट बनाने हैं बढ़िया तरीके से। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 5 जो है आपका, वहाँ पर भी आपसे कहा गया है कि आपको 100 से 150 वर्ड्स में आंसर करना है। यहाँ पर ए ऑप्शन को सिलेक्ट किया गया है और उसका आंसर आपके सामने है, ठीक है। तो आपको बस कुछ नहीं करना, जस्ट इसको देख करके लिखना है और आपको फुल Marks मिलने वाले हैं। और ये पूरी पीडीएफ आपको हमसे इस नंबर पर कांटेक्ट करने से मिल जाएगी। इसका बचा हुआ जो आंसर है वो आपके सामने है, ये रहा। अभी हम बात करेंगे बच्चों क्वेश्चन नंबर 6 की। क्वेश्चन नंबर 6 जो होता है वो हर एक सब्जेक्ट में आपका प्रोजेक्ट बेस्ड होता है। ये काफ़ी लेंथी क्वेश्चन होता है और इसका आंसर डायरेक्टली बुक में भी बच्चों को नहीं मिल पाता और ज़्यादातर बच्चे इसी पर आकर अटक जाते हैं। लेकिन जब आप हमारे चैनल के थ्रू अपने असाइनमेंट बनाते हैं, हमारी वीडियोस के थ्रू, तो वहाँ पर आपको 6 के 6 क्वेश्चन के आंसर अच्छे तरीके से लिखे हुए मिलते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर भी 6 नंबर का जो क्वेश्चन है उसका आंसर लिखा हुआ है, ठीक है। तो कुछ पॉइंट्स हैं जिनको आपको डिस्क्राइब करना है। तो ये प्रोजेक्ट बेस्ड है आपका प्रोजेक्ट, आप देख सकते हैं हेल्थ is wealth topic आपका ये है, इस तरीके से आपको लिखना है।
चलिए आगे बढ़ लेते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक पहुंचती रहेंगी। सो ये जो हेडिंग है उनके साथ आपको फिर डिटेल देनी है इनकी। चलिए अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं। सो आई होप आप अच्छे तरीके से इसका आंसर जो है लिखेंगे। मैं एक बार आपको फिर से दिखा देती हूँ। यहाँ से आपका ये आंसर शुरू हो रहा है और लास्टली ये कंक्लूजन आपका आ गया। Thank you so much for watching the video and don't forget to like, comment, share and subscribe our channel PSC NIOS। इसके अलावा नोट्स के लिए, क्लासेस के लिए uh, हमारे ऐप को आप डाउनलोड कर लीजिए play store से जा कर के, या फिर लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है। PSC Pi Study Circle app का नेम है। और अगर आपको असाइनमेंट बनवा करके अपलोड करवाने हैं तो फटाफट से हमसे कॉन्टैक्ट कीजिए इस नंबर के थ्रू। और इसके अलावा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दूसरे चैनल का लिंक मिल जाएगा जहाँ से आप अपने चैप्टर्स पढ़ सकते हैं, English के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे वहाँ पर आपको। टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लेना, टेलीग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है जहाँ से आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स की पीडीएफ फ्री कॉस्ट मिलती हैं और अपडेट्स वगैरह भी आपको वहाँ पर दी जाती हैं। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में काफ़ी सारी इन्फॉर्मेटिव चीज़ों के लिंक आपको मैं दे दूंगी, तो एक बार ज़रूर चेक कर लेना। तो चलिए, अगर आपकी थोड़ी सी भी हेल्प हुई हो तो एक बार कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और दूसरे बच्चों की हेल्प करने के लिए इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना। सो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, till then keep studying and Pi Study. Thank you so much and good bye.